अलो फ्रेंड्स, वल्कम रेक। दोस्तों, जिसा कि आप लोग जानते हैं कि हम रश शास्त्र को लेकर के एक नई शीरी शुरू कर चुके हैं, जिसके अंतरगत हम रश रत्न समुच्चे में वरनित रशोशद्यों के बारे में चाचा कर रहे थें। तो आज हम एक नई रशोशद्य के बारे में चाचा करेंगे जिसका नाम है स्वास कासक अरिकेसी रश। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि इसका रोगादिकार क्या है, क्या इसके गटक दरव्य है, किस तरह से बनाया जाता है, क्या इसकी मात्रा है, क्या इसके भावना द्रव्य है और किन किन रोगों में इसे प्लुक्ति किया जाता है तो इन सारी बातों की चार्चा आज हम अपने इस वीडियो में करेंगे तो इस वीडियो को शुरू से लेकर करके इंट तक जरू देखेगा और यदि आप एले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें ताकि आपको ऐसी ही नई रशोशुदी के बारे में जानकारी मिल सकें तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों स्वास कासक अरी केसी रसका वणन रस्षत समूच्चय में स्वास्ची किसा के अंतरगत आया है अर्थात इस रसका जो लोग अधिका स्वास्ची किसा आये देखते हैं कि इसको बनाय किसे जाता है क्या इसके घटक द्रभ है तो सबसे पहले हम इसका श्लोक पढ़ते हैं ताकि कोई गलती ना हो उसके बाद हमें श्लोक को पुरा समझेंगे तो श्लोक कुछ इस प्रकार से है तार ताम रस पिष्टिका शिला गंद ताल सम भागिका मरसे हैं आठ रूश सुरुष्सा आद्र के संभवे मर्दनम प्रकुरु गोलकम तता मसनयाच परिवेश्ट य गोलकायाम याम युगम अथम भूधरे पचेद गंद केन कुरे सत्समम तत्स्च आठ रूशक कटुकेर विभावियत स्वासकास अरी क अब हमने पुरा श्लोक पड़े लिया आये देखते हैं कि इसको हम केस तरह से समझ सकते हैं इसमें तो तार का आर्थ होता है वह जाता है चांदी मत्तब रजत जिसे हम संसकत्म भाशा में बोलते हैं तो रजत भस्म जो रहेगी वह आपकी एक तोला शुद्ध तामर भस्म एक तोला शुद्ध पारत एक तोला या फिर पारत या गंधक की पिष्टे जो रहेगी वह एक तोला उसके बाद शुद्ध मनशिला एक तोला शुद्ध गंधक एक तोला और उसके बाद शुद्ध हरताल ये भी एक तोला तो प्रत्यक दरवे जो है वह एक एक तोला की मा मिलाकर सबको महिन पीछ कर वासा अडूसा सामानी वासा में कहते हैं तो अडूसा जुसका वासा संस्कत नाम है सुर्षा अर्थतुलसी और अद्रक के रस से क्रमशा एक एक बार भावित करके उससे अच्छी प्रकार का घोटकर एक बड़ा सा गोला बनाना है तो सबसे पहले आपको क्या करना है पारत और गंथक कजली बनानी है उसके बाद वासा अड्रक इन सबकी एक एक बार क्रमशा भावना देनी है उसके बाद क्या करना है भावना देने चारों हो छे भूदर यंत्र में पकाना है ठीक है आपको यहां पर मूशा में इसको पेक करना है उसके बाद इसके कपड़ मिट्टी करकर भूदर यंत्र में रखना है स्वांग सीत यंत्र से सिद्ध ओशदी को निकाल कर खरल में महीन चूण कर उसमें एक तोला मतलब 12 ग्राम शुद्ध गंधक मिलाकर महीन पीस कर उसमें अडूसा और त्रिकटू के कवात की साथ-साथ भार भावना देनी है तो यहां पर आपको क्या करना है जिसे आपने भूदर यंत्र में से रखा जब ठंडा हो गया तो उसे निकाल करके खरल में पीसना है तो खरल में पीसेंगे आप, तो खरल में आपको क्या करना है? गंधक मिलाना एक तौला उपर से और उसके बाद अवासा और त्रिकटू, इनकी साथ साथ भावने आपको न देनी है उसके बाद क्या करना है? अच्छी प्रकार से घोट कर सुखी में इसको सुखा करके शिशी में आपको भर लेना है किसी को स्वासकास अरिकेसी रस कहा जाता है तो इस तरह से आपका जो स्वासकास अरिकेसी रस से उसे बना जाता है इस रच की जो मात्रा है वो एक वल अर्था 3 रद्ति अगर इसे Mg मैं बात करें तो 375 Mg की जो डोज होती, वो बताई गई है तो किस लेना इसको इस रच की 375 Mg मतब एक वल या फिर तीन रद्ति की मात्रा प्र ती दिन सेवन करने से स्वास कास जो नर्स रोग होते हैं नश्ट हो जाते हैं यहां पर बता रखा है कि आप से स्वास कास दोनों रोगों में प्रूक्त कर सकते हैं तो यहां पर हमने देखा कि किस तरह से आप इसे बना सकते हैं, क्या इसके गटक द्रव्य हैं, क्या-क्या इन रोगों में रियाता है, क्या इसका रोगादिकार है, और किस तरह सका वर्ण द्रस्तत समुच्छा में आया है। I hope आपको स्वास का सकता हरी के इसी रिसके बारे में जो जानकारी बताई गई है, यह आपको पसंद आई होगी।